तो गैस मैं हुँआ की तोगर आप देख रहे हैं रिस्लिंग फैन्स नाइट पक्स सबसे पहले सुर करते हैं गाइस दख्वीन सालिट फ्लेर से तो डेव मेलजर ने सालिट फ्लेर के रिटरण के उपर बात किये अब रिटरण डेट नहीं बता है इन्होंने इन्होंने बता करेंगी फेस करने के लिए बियांका ब्लेर को स्माइक डॉन विमेंज चैंपिसिप के लिए इनका कहना है कि डबीड़ी के पास डिविजन के अंदर हील्स की काफे जारा कमी है इसकी भरपाई सालेट फ्लेर हील टर्न करके करेंगी और सालेट उसके बाद चैलेंज करेंगी जाथ करने क्या लिए फिविए ब्लेर को सारी चीजें सही है बट मुझे एक बात समझ नहीं आती पसंद भी नहीं आती कि सालेट को हमेसा टाईटल फ्यूड में क्यों डालना है सालेट की जितनी फ्यूड्स होती है जितनी भी हो जाए वो 99 परसंट टाइटल में लेइब कहते हैं कि सालेट को ओवर करा जा रहा है तो अब यहां पर आके सच साबित होने लगता है हर बार फ्यूड टाइटल फ्यूड ही क्यों होती है यह समझनी आता मुझे जैसे बेकलिश की फ्यूड है तो भाई जरूरी नहीं है कि हमेसा वो टाइटल फ्यूड होती है सीन कुछ ऐसे होने होती है तो थोरा बहुत यहां पहल पहुस्य उल्टा फुल्टा होगा यहां पर बेकलिश आने वाली है किस रहें कोई बेकल इंच जाएंगी रॉब विमिस चैंपसिप के लिए डाइट मीन्स की टाइटल एक्सचेंज होगा बियांका ब्लेर और फिर इनके बीच में रिया रिपली के बीच में ऐसा कुछ मेंटजर की बातों से लग तो रहा है फिलाल तो ऐसे में बेकल इंच भी आने वाली है और फियूड करेंगी रिया रिपली से यहाँ पर ध्यान से आप लोग इस बात को सुनना बेकल इंच रिटरंड करके तुरंत नहीं फियूड करने वाली है रिया रिप्ली से पहले वो अपनी फ्यूड को रैप अप करेंगी ट्रिस्ट्राइडस के साथ उसके बाद वो आगे आने वाले टाइम में रिया रिप्ली को चैलेंज कर सकती है डाउन दरोड ये फ्यूड डबी डबी ने प्लान करके रखिए रिपोर्ट का कुछ ये कहना है तो फ्यूड की बात करी रहें तो एक और अपडेट है वो है रोमन रेंज के फ्यूड को लेके रोमन रेंज वर्सेज एज एक बार फिर से हो सकता है सिर्फ यहीं नहीं बल्कि और भी मल्टिपल मैचेस डेफ मिल्जर ने कहा दिये है कि भाई होंगे आगे जाके यहाँ पर किसका किसका नेम है क्या क्या है भाई मैं आपको बताता हूँ एकॉर्डिंग टू डेफ मिल्जर रोमन रेंज के लिए स्मैकडान पर प्लैंस बहुत तकड़े होंगे और आने वाले कुछ रेगुलर लाइब इवेंट्स में प्रीमियम लाइब इवेंट्स आइमीन वहाँ पर रोमन आपको कम्पीट करते वे दिखेंगे यहाँ पर जो नाम मेंसन करे गए हैं गाज वहाँ पर टॉप पर एज हैं उसके बाद एजर स्टाल्स मियें तो एज को सायद एक बार फिर से रोमन के अगेंस्ट मैच मिलेगा ऐसा कुछ डेव मेलजर की बातों से लगता है बाकी एज के अलावा भी यहाँ पर बहुत सारे गजब के नेम से रेमिस्टीरियो हैं यह कमाल की फ्यूड हो सकती है एक साथ पहले भी होज़ों की फ्यूड लेकिन उस टाम नहीं थी तो यह क्राउड के सामने तगरी फ्यूड हो सकती है सीमस के साथ भी हो सकती है तो प्लैन्स तो है by www काफ रोमन की लिए तगडे ये डेव मंटसर ने बात कुछ confirm करके बता दिये आगे बढ़ते हैं गाज हम लोग बात करते हैं अगली स्टोरी के बारे में जो कि ये Seth Rollins को लेके तो अभी तक बहुत सारी betting sites ने अपनी bet release कर दिये Seth Rollins को लेके कि वही जीतेंगे World Heavyweight Championship अभी कुछ सबसे टॉप website में से एक bet online ने bet release कर दिये कि कौन बन सकता है World Heavyweight Champion यहां पर भी Seth Rollins का ही नेम है Seth Rollins ही यहां पर फेवरेट है तो bet online बहुत एक बड़ी website है वहां पर बहुत सारे लोग bet करते हैं मासे बट करते हैं तो ऐसे में वहां पर जारा चांसे होते हैं कि bet accurate हो तो Seth Rollins वहां पर भी फेवरेट हैं और देख के लग रहा है कि रॉलिंस ही जीतेंगे जीतेंगे टाइटल क्योंकि बाई इनके पास जो अभी करेंट लिक्रावड रियाक्शन हा रहा है लोग वारा-बारा मिनट तेरा मिनट इनके सब्सक्राइब करेंगे तो इसके अलावा आप किसको चैंप सब्सक्राइब करेंगे नाइट ऑफ चैंपेंट होती है इस वाले के लिए रोमन रेंज ते लेगे और रिया रिप्ली अंड गंथर वगेरा सब नहीं एनाउस है तो यह लोग नहीं आते नाइट और चैंपेन्स का फॉर्मेट भी चेंज हो जाएगा क्योंकि नाइट ऑफ चैंपेन्स का मतलब होता है कि हमेशा हर टाइटल डिफेंड रहल नाइट ऑफ चैंपेन्स इवेंट में लेकिन इस बार यह चीज नहीं होगी तो यह एक मैसिव चेंज होगा इस format के अंदर भी फिलाल के साफ से घाई, यही कुछ अपडेट इस वीडियो के लिए अधोन मिली होगी वीडियो को लाइक कर सकते हैं वेडियो को लाइक कर सकते हैं आपको सेर कर सकतें चैनल को follow भी कर सकते हैं मुझे instagram and twitter पर link आपको मिलेगी description में मिलते हैं पर नेक्स वाफ़ेर काफ़ इंडरस्टिंग वेडियो में